नमस्कार दोस्तों मैं हूँ मयंग शेखर FCI AZ3 Catertechnical और मेरा सेलेक्शन इसी साल 2020 में हुआ है तो चलिए दोस्तों आप सभी का हार्दिक स्वागत करते हूँ आपके अपनी चैनल सेलेक्शन मेंटर पर तो आप सभी को याद होगा कि मैं यानि मयंग शेखर आप सभी के साथ पर दे तीन वोकाबलरी वर्ट्स का डिसकसन करता था हिंदी और इंगलिश दोनों में बड़ आज से हम एक नई चीज आपके साथ लाए हैं जिसका नाम है वोकाबलरी का पंच नामा यानि पर दे आप सभी के साथ तीन नहीं बलकि अब पांच वर्ट्स का हम डिसकसन करें हिंदी और इंगलेश दोनों में जाहिर सी बात है कि इससे आपको फायदा किसी भी तरह की एक्जामिनेशन में होगा वह बैंक हो आप हमारे साथ टेलिग्राम चैनल पर भी जूर सकते हो यह यह भी लिंक आप टाइप करके जूर सकते हो वहाँ पर आपको किसी भी एक्जामिनेशन से related हर एक information हर एक update आपको मिलते रहेंगे आप हमारे telegram channel पर अंकूर सर से भी contact कर सकते हो और या फिर आप हमारे विराट सर से भी contact कर सकते हो तो चलिए हम पहला word start करते हैं so the first word is breakthrough breakthrough का हिंदी में अर्थ होता है महतुपूर्ण खोज आप इसके synonyms को भी लिख सकते हो and these are first advance, second one is important, development, discovery, find, etc आप इसके antonyms को भी लिख सकते हो sit back, decline, decrease, loss यह देखिए मैंने एक महतुपूर्ण खोज के लिए आपको एक figure भी दिखा रहा है कि यहाँ पे किसी ने हाथ मारा और कुछ उसको मिला तो वो एक महतुपूर्ण खोज हुआ इसको कहते हैं breakthrough आप इसके example भी लिख सकते हो जैसा कि मैंने कहा इसराइल के रक्षा मंत्रीन ने दावा किया है कि उनके देश ने घातक coronavirus की इलाज के लिए जवर्दस्त महतुपूर्ण खोज की है I hope आपको यह word समझ में आ गया होगा तो बढ़ते हैं दूसरे word की तरफ यह हमारा दूसरा word जिसका नाम है sanguine S-A-N-G-U-I-N-E sanguine इसका हिंदी में अर्थ होता है आशावादी आप इसके synonyms भी लिख सकते हो and these are first confident, assured, cheerful, optimistic, positive आप इसके synonyms भी लिख सकते हो gloomy, pessimistic, doubtful and uncertain आए दूसरो हम इसका एक example लिखते हैं जैसा कि हमने कहा billionaire investor Warren Buffett made the sanguine prediction about the economy and said that it will bounce back इसका हिंदी में अर्थ हुआ कि अरबपती निवेशक Warren Buffett ने अमेरिकी आर्थ व्यवस्थागे बारे में आशावादी भविस्वानी की और कहा कि यह वापस उच्छाल पर होगी I hope दोस्तों यह word आपको समझ में आया होगा तिसरे word के तरह हम बढ़ते हैं जो की है हमारा patent पेटेंट पेटेंट इसका हिंदी में वारत होता है एक कस्वा आप इसके सिनोनिम्स भी लिख सकते हो पहला होगी इसका जैसा के प्लेइन, अन्मिस्टेकेबल आप इसके एंटोनिम्स भी लिख सकते हो मोरल, फॉर्गेट, इंडिफिनेट और लास्ट वन इस हीडिन आए दोस्तों हम इसका एक एक एक्जामपल लेखते हैं जैसा के हमने कहा इसका हिंदी मरत हुआ कमपली ने हाल ही में एक गर्म सीट बेल्ट के लिए एक एकस्व आवेदन धायर किया आए दोस्तों हमारे जो चौथा वर्ड है उसका नाम है पीचर पीचर, इसका हिंदी मरत होता है घरा यानि सुराही, आप देख रहे हो and these are first unformed and the last one is amorphous आए दोस्तों हम इसका एक example लिखते है जैसा कि हमने कहा simply leave the slices of cucumber in the pitcher when serving and refill the pitcher इसका हिंदी मरत हुआ परोस्ते समय खीरे की slices को जग या एक प्रकार के घरे में छोड़ दें और घरा या जग जो भी है उसको फिर दुबारा से भरे I hope दोस्तों ये भी word आपको clear हो गया होगा और हमारा जो last word है जिसका नाम है novice novice का मतलब ही होता है नौ सिखिया यानि उसको हम beginner कह सकते हैं जैसा कि synonyms भी आप देख रहे हो beginner है, learner है, newcomer है trainee है यानि कोई भी इंसान जो नई नई चीजें सिखता है वो हो गया novice आप इसके antonym से लिख सकते हो expert, professional या teacher आईए दोस्तों हम इसका एक example लेखते हैं जैसा कि हमने कहा Rafael Nadal claimed that he was a computer novice doing an Instagram chat with Andy Murray इसका हिंदी मर्थवा कि Andy Murray के साथ एक Instagram chat के दुरान Rafael Nadal ने दावा किया कि वो एक computer के नौ सिखिया थे यानि वो नया नया computer सिख रहे थे I hope दोस्तों ये पांचो vocabulary words आपको clear हो गए होंगे So thank you for watching and please try to stay with us and please हमारे इस video को like कीजे share कीजे या जो भी आपके comments हैं आप comment कीजे So thank you so much Bye झाल झाओ कीज हुआ कीज है झाल कीज है So thank you